ओम स्वामी जी, आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। मैं राजस्थान पाली डिस्ट्रिक्ट से आई हूँ। मेरे को मेरे पापा से जेनेटिकली बीपी मिला है।
हाँ, ये जेनेटिक बीपी। हाँ,
मेरा बीपी 150 से अबो रहता था, लेकिन मैं आपको हमेशा फॉलो करती हूँ। मैं एक छोट, बहुत छोटे से गांव से हूँ, लेकिन बाबा जी मैं आपको अपना गुरु मानती हूँ। मैंने बस सिर्फ और सिर्फ प्राणायाम करके अपने बीपी को कंट्रोल किया है, कोई दवा नहीं खाई है मैंने बाबा जी।
कोई दवाई नहीं खाई।
मुझे बीपी कम से कम 8-9 साल से है और मैं सिर्फ प्राणायाम के अलावा कुछ नहीं करती हूँ। और कोरोना में मेरा बीपी प्राणायाम करते करते बाबा जी 200 के ऊपर चला गया था, लेकिन मुझे ऐसा लगा कि मेरा है ना ऑक्सीजन लेवल घट रहा है, तो मैंने अनुलोम विलोम और तेज गति से करना स्टार्ट कर दिया, तो मेरा बीपी बढ़ने लग गया।
हाँ।
और जब मुझे पता चला कि ये मेरा बीपी ही बढ़ रहा है, तो मैंने बिल्कुल धीरे धीरे प्राणायाम किया बाबा जी।
हाँ,
उस टाइम मेरा हार्ट बीट इतना बढ़ गया कि मैं या तो हॉस्पिटल के बेड पे या सीधा ऊपर चली जाती, लेकिन मुझे आप पे पूरा भरोसा है। मैंने सिर्फ और सिर्फ आपने बताया कि जब बीपी बढ़ जाए तो आप सिर्फ अनुलोम विलोम धीरे धीरे करो।
और धीरे धीरे कर,
उस टाइम मुझे ना इतना विश्वास हो गया, मैं ना हकीकत में उस टाइम मेरी है ना या तो मुझे ब्रेन हेमरेज हो जाता या कुछ भी हो सकता था, लेकिन हाँ बाबा जी।
लेकिन फिर ठीक हो गई ना।
और जब मैंने उस टाइम चेक करवाया तो मेरा 160 के नीचे आया, तो उन्होंने कहा आपका बीपी और भी तेज था, लेकिन आपके आशीर्वाद से अब मेरा बीपी 120 के नीचे ही रहता है।
अब कितना है? लो, अब 120 आ लिया है,
बाबा जी मैं बहुत दूर से आई हूँ, मेरी बहुत सालों से इच्छा है मैं एक बार आपके पास आके आपका।
120 आ गया बीपी और कोई दवाई नहीं खाई। नाम क्या बेटा?
मेरा नाम मंजू कुमावत है, मैं अपनी मम्मी को लेके आई हूँ यहाँ पे, उनको पार्किंसन हो रखा है 15 साल से, और मैं आपका आशीर्वाद लेना चाहती हूँ।
हाँ,
मेरी बहुत इच्छा है बाबा जी, बहुत बहुत।
अच्छा अच्छा, अरे बहुत बहुत बहुत, आजा। <laughs> बुद्धनाथ की तरह आजा आजा। अब ये लड़की गांव में, गांव में भी लोग अब फॉलो करते हैं, नहीं तो एलोपैथी की एक गोली मुंह में, बोले बीपी ठीक। अरे बीपी ठीक कहां हुआ? तुम अपने शरीर में बीमारियों को दबा रहे हो। तो लेकिन एक बात कहूंगा, एलोपैथी की बंद करके थोड़े दिन मुक्तावटी बीपी ग्रिट ले लो, और जब 120-25 के आसपास तुम्हारा बीपी सेटल्ड हो जाए, बाद में बंद कर दिया करो बीपी ग्रिट या मुक्तावटी, तो थोड़े दिन ले लिया करो।